Hello everyone, my name is Sartak and welcome to Planet Study. Do hard work in a smart way. अगर आप पहली वार हमारी वीडियो से लेख रहे हैं, तो हम वीडियो बनाता हैं Student Problems, Books, Summary's और Career Awareness से रेलेटेड्ड ये हमारी Study Technique Series की Second Video है. पहली वीडियो में हमने बात करी थी Rote Learning के बारे में की Ratification कैसे एक टेकनीक है और हम कैसे इस टेकनीक का positively use कर सकते हैं और आज हम बात करने वाले हैं REAP, RIP method के बारे में कोई भी इस टेकनीक के बारे में बात नहीं करता हो यह मुझा सक समझ में नहीं आया क्यों यह टेकनीक आपको कभ यूज करनी है जब पहली बार किसी chapter से आप रूबरू होते हो ना first time पहली बार किसी chapter की शकल देखी उस दिन इस टेकनीक को आप अप्लाइ करना start कर सकते हैं REAP, REAP stands for read and code, annotate and ponder दिल पे हाथ रखो और एक बार लंबी घरी सांसे लेते होए मेरे साथ repeat करो REAP, REAP stands for read and code, annotate and ponder कोई notes नहीं बनाने, कुछ नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ एक plain reading आपको अपने chapter की, अपने topic की इस step में करनी है so point number one is read, right point number two, इसको करना है आपको encode encode का मतलब क्या है, जो topic सामने है न, जो chapter आपके सामने है वो है author की language में, right उसको आपको अपनी language में लिखना है उसके notes बनाने है पहले तो हमने plain reading करी उसके बाद जो author की language में लिखना है उसको अपनी language में convert कर लो 50% तो वैसी असान हो गया वो अपनी language में है अब, right तो second step में आपको अपनी language में उस topic को convert करना है जिससे easily हम उसको याद कर सकें, right R, E, A A for annotate annotate का मतलब क्या होता है annotate में आपने जो study notes बनाये न उनसे conclusions निकालने है बहुती बहुती basic example book में लिखा है A parallel to B, B parallel to C ये book में लिखा है conclusion क्या निकला A is parallel to C, right तो ये आपका एक तरीके से conclusion वहा तो ऐसे ही करके आपने जो notes बनाये उनके धुरू कुछ conclusions निकालने है कुछ ऐसे points निकालने है जो exam में question नहीं आते typical question जिनको कह देते हैं कि जिनकी language यार बड़ी अलगाई थी समझ नहीं आया उस type के कुछ conclusive points अगर हम निकालने है तो हमारी journey बहुत असान हो जाईए कि exam के लिए त्यारी करने की तो R हो गया E हो गया A हो गया अब आएगा ponder इस technique में आपको क्या करना है इसमें आपको अपने friend से बाचीत करनी है और देखना है भई उसके क्या conclusions निकले जो मेरे conclusions है उससे जादा है क्या उससे कम है क्या पता मेरे कुछ conclusions गलत हो तो last step में आपको conclusions और अपने friend से बाचीत करनी है कि उसके और मेरे notes में क्या फरक है अगर कुछ है तो उनसे हम similarity कर सकते हैं तो इस पूरे step को 4 step process को हमको implement करना और इसके बाद ना topic फिर दोस्त के जो conclusions से उनसे मिलाके हमने दुबारा notes बनाए वो topic खतम हो चुका है अब वो आपके कुछ pages में convert हो जाएगा तो उससे आपका जो journey है न उसको learn करनेगी बहुत असान हो जाएगी राइट? So that's all from my side If you like this video अगर बहुत दिल से ये वीडियो आपको पसंद आए तो please अपने friends के साथ share करना और हम रूबरू होता है न next video में Bye Bye